फाइनली नीलकड की चड़ाई हम सुरू करने वाले है और भाई 10 किलोमेटर जा रहा है 10 किलोमेटर वापिस आना है 20 किलोमेटर की चड़ाई है वैसे मेरा हाइस टीकोड ट्रेकिंग का 60 किलोमेटर है लेकिन वो ट्रेकिंग पहाडों की ट्रेकिंग नहीं थी वो रोडों की अब देखते हैं कितना चल पते हैं कितने ठक पते हैं चलो सफ़ए केस में गाय और विजार की हैट यह नॉर्मल हईट इतनी होती है हमारे वाले बहुत कुछ जार की नॉर्मल हईट बहुत ही छोटी बाई बहुत कि यहां बोर्ड पर लिखा एक किलोमेटर जाने के बाद बुता चलेगा किस टाइप की चड़ाई है और कहां तक पहुच रहा है महादेव इधर रस्ता है 84 कुटिया का पता नहीं यह बाद वे देखेंगे इसको राजाजी टाइगर रिजर्ब शेल्डिंग जया विविजिता का अज़ित्य फंडार नाइंट एटी थ्री में इस्थाप्रा वितिवाई से महादेव का सेके नास्ता फर्स्ट यू है सेकेंड यू यह उपर जाकर इसी सही अटेच हो जागा चली रही है अभी तो दस किलो मेटर बताया अभी एक किलो मेटर भी अच्छी तरीके से चले नहीं हम चले अंकल जी हुआ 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 है दो किलो मेटर है हालत ब्लुकल खसत होगी अभी आठ किलो मेटर और उपर चड़ना है कैसा ट्रेक कवर कर रहे है अधर तक रोड़ साहते फिर इदर से इस सारे हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है है ऐसे बहुत उपर आगी हम एक दम से देखियो चलो थोड़ा सब अंदर से दूवे से रिकल ले लगी हुआ के कते गोले से अभी तो साड़े तीन किलमेटर के आसपास की चड़ाई हुई होगी कवर व्यूपॉइंट देखो भाई सब नजा रा क्या खोड़ सूरत है पिछे का अब ही रहा है कुछ साथ के मिले भाई वे आ रहे हैं पिछ्छा है उनकी उमार 45-45 वाद है और बात अलग है लगबगी और निलकंट की जो चड़ाई होगी तीन साड़े तीन हचार मेटर के आसपास होगी और समंदर तल से तो बता नहीं कितना होगा यहां से क्योंकि दस किलो मेंटर की उपर की चड़ाई है एवरेज लगा रहूं इतनी कि तो होगी होगी कि गने बनों मैं को ट्रेक निगा रखा इधर को आओ तो इधर को आजियो है थीक है आजाओ उपर ही मिन हुआ हाई सब यह तो साइद कुछ भी नहीं है कि दानाद बद्रीना तो कुछ अलगी सिस्टम है महाँ पर भी जाकर देखेंगे कि यह देखो यह ट्रैकिंग है गलती हमारी है हम रस्ता छोड़ के हाँ पर आए इस ट्रैकिंग के लिए तो भाई जैसे कुछ भाई बता रहे है यहां से पड़ेगा उसके वाल और उपर चार किलोमेटर दो है तो चार किलोमेटर हम आ चुके हैं आपर कि यह ट्रैकिंग तो भाई याद ही रहेगी व्यूज देखो भाई अलब जरनी आइसी स्टार्ट करिये में तो हारी दो आ रिसी केस निलिकंट महादेव अगे का मुका मिला तो के दानाथ बद्रीनाथ और माना लास्ट विलिज ओ इंडिया फैनली भाई रूड पागे इ अब यहाद को इतनी प्यारी चलिए नजारे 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 अभी एक लड़की न है चने गिफ्ट करें पतना चेहरा देखके आ कैसे भी ले लिए खाली है बात करने से पता चला कि यह कहरे कि अभी तो तुम कुछ आए नहीं हो अब तुम चड़नी पड़ेगी बिल्कुल खड़ी चड़ाई पलाब यार नीच्चे से 6 किलोमेटर आने के बाद ठीक है उसके बाद तुम्हें यह पता चला कि अभी तुम कुछ आए नहीं हो च्छ सब्सक्राइब भाई सही कह रहेते हैं अब जैस्ट दिखोगे तुम इधर से तो बिल्कुल खड़ी चड़ाई है उपर से व्यू दिखाऊंगा और बोलने में जो एनर्जी वेस्टूरी वह लेक्स है यूट्यूब का चस्का जित्ता उपर आई जारे व्यू तड़ाई केड़ा आ रहा है बात वह है वस अपना ओपो है ना व्यू दिखा नहीं रहा है तकड़ा यह देखो यह देखो यह देखो नीलकंट की चड़ाई आज पता लगा कि भाई पूरा जिसमें दम होना वहीं कर पावेगा जैसे ही हम ठीक है बहुत सारे आरे और देखो वह कहां है इत्ते सारे आरे हैं आपने साथ के दो निच्चे छूटीए यहां पर बताया जावा है कि भाई जानवरों का खत्रा भी बरकरा रहा है सेर उन्होंने बताई कि उन्होंने बाकाइदा चीता देखा भी है यहां पर एक हीरन को दबतते हुए हीरन तो मैंने भी देख लिया तब इच्छे हीरन और लंगूर बंदर यह सब तो अपने भी देखे का सिस्टम आवे तब लगया कि लबस उससे पहले उससे बाद में कोई आज़े लेखा आट अचाएदा भी तुम आड़ो के भी च भी मैं पिछे का यह प्लार हो जावे पता निकर राए को वाइट ऑज दूशन का है वह पार देखा देखा का मकानि है कि इतने हाथों को जेरे रहे हूं इह है लिख ग्षे-पिछ्ए नहां पता जान भाई है हा नहीं कि अदर्दे दर्दे अकी दर्दे साही दर्दे यह नी मारेंगे यह करेंगे यह जो तो देखोई यहां से फुल ना जारा यह गंगा माता है अपनी तुर्वेनी घाट भी धर यह पास महीं ठीक है और यह सब सीन है आज का बेस्ट सीन है यह कैमेरे में कैद नहीं हो रहा पर अखो से देखा हुआ बहुत बेस्ट सीन अब तक का ऐसे से स्ट्रेक्चर दिखेंगे है जब नील कंट महराज का मंदीर ब कैसा है यह सफर मनजिलों किया पता माना करदे फिर्ची है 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 कि अ कि अ है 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 कि